हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम देखने वाले बहुत ही कमाल के टेक अपडेट। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला अपडेट है Redmi Note 8 Pro के बारे में। Redmi Note 8 Pro का नया colour variant लॉन्च हो गया है। इसके नए colour variant की बात करें तो ये कलर है कोरल ऑरेंज। इसके फीचर्स के बारे में बात करें तो इसमें हमको बाकी Redmi Note 8 की तरह सेम फीचर देखने को मिलेंगे। इसकी प्राइस रेंज के बारे में बात करें तो इसकी प्राइस शुरू होती है चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये से। अगला अपडेट है Samsung Galaxy M51 launch के बारे में। Samsung Galaxy M51 ये स्मार्टफोन जल्द ही इंडिया में लॉन्च हो सकता है। अगर इसके फीचर्स के बारे में बात करें तो इसमें हमको 6.5 इंच का डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। अगर इसके प्रोसेसर के बारे में बात करें तो इसमें हमको स्नैपड्रैगन का 675 प्रोसेसर देखने को मिल सकता है। अगर इसके कैमरा सेटअप के बारे में बात की जाए तो इसमें हमको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाएगा, जो कि 64 मेगापिक्सल के साथ आ सकता है। अगला अपडेट है Mi 10 Lite के बारे में। यह स्मार्टफोन इंडिया में Mi 10i नाम से लॉन्च हो सकता है। जानते हैं इसके कुछ खास फीचर्स। इसमें हमको एंड्रॉयड 10 सॉफ्टवेयर देखने को मिल सकता है, जो कि Mi 11 पर चलेगा। इसके डिस्प्ले की बात करें तो इसमें हमको 6.4 इंच का डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। इसके डिस्प्ले के ऊपर गोरिल्ला ग्लास प्रोटेक्शन देखने को मिल सकता है। इसके प्रोसेसर की बात करें तो इसमें हमको स्नैपड्रैगन 730 प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा। इसके कैमरा सेटअप की बात करें तो इसमें हमको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल सकता है, जो कि 64 मेगापिक्सल के साथ आ सकता है। देखते हैं ये स्मार्टफोन इंडिया में किस प्राइस तक लॉन्च होता है। अगला अपडेट है Realme c12 launch के बारे में। Realme c12 जल्द ही इंडिया में लॉन्च हो सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ खास फीचर्स के बारे में। इसके प्रोसेसर की बात करें तो इसमें हमको मीडियाटेक 676 प्रोसेसर देखने को मिल सकता है, जो कि एक 5G processor हो सकता है। इसमें हमको डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिल सकता है। देखते हैं अगला अपडेट इस फोन के बारे में कब तक आता है। अगला अपडेट है Google के बारे में। Google में नया फीचर आने वाला है इंडिया में। Google में नया विजिटिंग कार्ड ये फीचर आने वाला है, जिसकी मदद से इन्फ्लुएंसर, फ्रीलांसर और भी बहुत सारे जो ऑनलाइन काम करते हैं वो इस विजिटिंग कार्ड की मदद से जल्द ही मिल सकते हैं। इस विजिटिंग कार्ड के ऊपर आपकी स्किल्स और वर्किंग के बारे में लिखा होगा, जिसकी मदद से कोई कंपनी आपको अप्रोच करती है तो उस विजिटिंग कार्ड की मदद से वो आपको जॉब देगी। इस फीचर्स की वजह से ऑनलाइन वर्किंग में बहुत मदद मिल जाएगी। आप भी काम करना चाहते हैं तो Google की वेबसाइट पर जाकर इसके बारे में और जानकारी लेकर स्किल्स और जॉब वर्किंग इंफॉर्मेशन फिल करके ऑनलाइन जॉब पा सकते हैं। अगला अपडेट है Google Pixel 5 के बारे में। Google Pixel 5 के कुछ लीक सामने आ रहे हैं। इसमें हमको स्नैपड्रैगन 765 प्रोसेसर देखने को मिल सकता है। अगर इसके सॉफ्टवेयर की बात करें तो इसमें हमको एंड्रॉयड 11 सॉफ्टवेयर देखने को मिल जाएगा।
देखते हैं इसके अगली अपडेट कब तक आती है और लॉन्चिंग के बारे में कब तक पता चलता है। अगला अपडेट है WhatsApp के बारे में। WhatsApp में बहुत सारे नए फीचर्स आने वाले हैं, जैसे कि multi device support, advance search mode, expressing message, search on web और शेयर चैट सपोर्ट। ऐसे नए फीचर्स जल्द ही WhatsApp में आने वाले हैं। इसकी मदद से WhatsApp यूज़ करना और भी आसान हो जाएगा। इस नए फीचर्स की मदद से WhatsApp में हमें नए बहुत कुछ सारे एक्सपीरियंस देखने को मिल जाएंगे। ये सभी फीचर्स जल्द ही अपने WhatsApp में देखने को मिल सकते हैं। अगला अपडेट है Oneplus nords के नए लाइनअप के बारे में। Oneplus nords के कैमरा के कुछ लीक सामने आ रहे हैं, जैसे कि इसमें हमको low light selfie camera feature देखने को मिल सकता है। और इसके कैमरा सेटअप के बारे में बात करें तो उसमें भी हमको इम्प्रूवमेंट देखने को मिल जाएगी। देखते हैं इसका अगला अपडेट कब तक आता है और OnePlus इसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट कब करता है। अगला अपडेट है Realme के बारे में। Realme के दो स्मार्टफोन इंडिया में लॉन्च हो सकते हैं। इनका मॉडल नंबर सामने आ रहा है जो कि R M X two one five one और R M X two one seven six, इस मॉडल के ये दो स्मार्टफोन हो सकते हैं। अगर इसके स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो इसमें हमको 6.4 इंच का डिस्प्ले और 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा देखने को मिल सकता है। वहीं अगर R M X two one five one की बात करें तो इसमें हमको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी बैकअप देखने को मिल सकता है। दोनों स्मार्टफोन में हेलियो प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा। देखते हैं ये दोनों स्मार्टफोन किस प्राइस रेंज तक इंडिया में लॉन्च होते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट कर दीजिए। मैं आपके लिए हर रोज़ ऐसे नए नए वीडियोस लाता रहूँगा। Thank you.